तो पिछले 10 दिनों का मैं आप लोगों को एक Review और एक कंक्लूजन दूंगा इस बेस्ट Gaming फोन के बारे में। हर एक सिनेरियो में डिस्प्ले हो गया, कॉल क्वालिटी हो गई, मतलब अच्छा है नहीं है, लेना चाहिए कि नहीं, और इसकी हाइप भी नेक्स्ट लेवल है। और अभी तक अगर आप नहीं समझे तो ये है POCO X6 Pro twenty seven thousand rupees में लॉन्च हुआ है। कार्ड ऑफर जिसके पास रहा तो उसको 2000 मिल जाएगा, तो 25 तक वो ले सकता है, वरना बेसिकली सबके लिए मिलेगा ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज में। और 27,000 में ना पोको ने इस फोन में काफी अच्छी चीजें डाली है। मतलब सबसे पहली बात तो परफॉर्मेंस बहुत अच्छी डाली है, और यहाँ पर कुछ ऐसे रीजन भी है जिसकी वजह से ये भी पीछे हो जाता है और दूसरे आगे बढ़ जाते हैं। हर एक चीजों के अंदर या हर एक फोन के अंदर अपने प्रोज एंड कॉन्स होते हैं, इसके अंदर भी अपने प्रोज एंड कॉन्स है, वो सारे हम लोग यहाँ पर अपनी तरफ से डिस्कस करेंगे। एक बात बहुत अच्छी है कि इसका जो बेस वेरिएंट है ना वही टू फिफ्टी सिक्स जीबी में आ जाता है, और वहां पर वो चीज मुझे सॉर्टेड लगी है। तो मोस्ट ऑफ लोगों का अगर स्टोरेज का इशू भी होगा तो वहां पर ये क्लियर तरीके से निकल जाता है। अब देखो रही बात कलर फेवरेट को लेकर, तो मेरा पर्सनली ये फेवरेट है, बाकी दूसरे कलर भी आते हैं, बट इसके अंदर यहाँ पर पीछे की तरफ वीगन लेदर मिलता है जो इन हैंड फीलिंग में बहुत ज्यादा अच्छा लगता है। और एक चीज मुझे इस फोन में काफी अच्छा ना क्या लगी, इस फोन का लाइट वेट और कंफर्टनेस। मतलब ये फोन है ना 190 ग्राम के भी नीचे आता है, और मतलब इतना लाइट वेट लगता है ना तो आराम से आप अपना नॉर्मल कोई भी टास्क या जिस बंदे को देना चाहो वो सभी फोन को मतलब हैंडल कर लेता है। और मुझे थोड़े लाइटर वाले फोन ज्यादा पसंद है। बाकी अगर आप इसका ये वाला कलर ना लेके दूसरे जो दो कलर है ना उनमें से अगर फोन उठाओगे ना तो आप लोगों को जो प्लास्टिक बैग होता है ना वो मिलेगा। अभी आपको ऊपर है कि आप क्या लेना चाहते हो। देखो मोस्ट ऑफ लोग तो एक सिंपल बात है कवर लगा लेते हैं, और वैसे इसके बॉक्स में जो कवर आएगा ना वो भी प्रीमियम क्वालिटी का इन्होंने दिया है, मैंने लगा के देखा था और वो मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगा। ट्रांसपेरेंट से जो ब्लैक वाला कलर है Xiaomi Redmi देना चालू कर रहे हैं ना, वो बहुत ज्यादा पॉजिटिव लगा मुझे। और मैंने इसको जब से यूज किया है ना इस पर वैसे मैंने कोई कवर वगैरह नहीं लगाया, तो अभी तक तो साइड में से एक चीज मैंने नोटिस करी है कि यहाँ पर ये वाला जो एरिया है ना, जो येलो वाला पार्ट है, थोड़ा सा कर्व है, यहाँ से थोड़ा सा ब्लैकिश होना चालू हो गया है क्योंकि हाथ में पकड़ पकड़ के हल्का से गंदा भी हो चुका है। और लेकिन फ्रंट में पहले से स्क्रीन गार्ड लगकर आता है, तो उसकी वजह से ना अगर स्क्रैचेस वगैरह भी आएंगे फर्स्ट डे सेकंड डे जो भी रहेगा तो आपके फोन पे कोई ज्यादा इशू नहीं रहेगा। आप निकालो और नया टेम्पर्ड वेम्पर्ड लगा के मार्केट में भी लगवा सकते हो। और कर्व डिस्प्ले भी नहीं है तो फ्लैट के लिए आराम से कुछ ना कुछ मिल जाता है। बाकी इसमें आयर ब्लास्टर भी आता है। देखो भाई मैंने यूज नहीं किया है बट बहुत लोगों के लिए यूजफुल होता है, सिंपल बात है। बाकी इस फोन में ना साइड लॉक आता है, बटन आता है जो, उसको ना थोड़ा सा हाईलाइट किया हुआ है येलो कलर में, तो थोड़ा सा पॉजिटिव और वो भी अच्छा दिखता है, फंकी लगता है देखने में। बाकी इस पर एक चीज है कि इस पे जो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है ना वो आप ज्यादा लंबे टाइम के लिए नहीं रख सकते, 10 सेकंड तक रहती है अपने हिसाब से, बाद में ऐसे डल होके बंद हो जाती है। तो अभी यहाँ पर थोड़ा बहुत दिखेगा ही है, फिर कुछ देर बाद में ये भी दिखना बंद हो जाता है। फोन की इन हैंड फीलिंग, बिल्ड क्वालिटी सब कुछ अच्छा निकाल के दे रहा है और वहां पर मुझे नहीं लगता किसी को इशू आएगा। और पोको की अपनी डिजाइन लैंग्वेज है और वही यहाँ पर इन्होंने फॉरवर्ड रखी है, मतलब रखी है साथ में। अब देखो जो मैं बात कर रहा था ना डायमेंसिटी 8300 अल्ट्रा जो इसमें प्रोसेसर है, अभी ये इतना अच्छा पावरफुल है ना, जिसके एन टू टू बेंचमार्क है ना भाई वो बहुत तगड़े आते हैं। मार्केट में इसी प्राइस में अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो आपको मिलेगा पोको F5 मिलेगा, हालांकि 30,000 पर है वो। उसके बाद आपको मिलेगा Nord 3 भी आ चुका है, वो भी सस्ता हो गया वैसे अभी के लिए अमेज़न पर। और फिर Redmi Note 13 Pro है जो मेरे हिसाब से 26,000 में ज्यादा ही कुछ है, मतलब बहुत महंगा मैं कहूंगा, क्योंकि इसकी पावर उतनी भी अच्छी नहीं है जितनी ये आसपास में आ जाता है। तो iQOO Neo 7 मतलब मेरे हिसाब से पच्चीस हजार में एक बेस्ट फोन था, बट इसके आने के बाद में उसका टाइटल मतलब थोड़ा सा आधा इसके ऊपर भी आ जाता है। नियो 7 में आपको 90 एफपीएस का Gaming मिलता है, लेकिन 90 एफपीएस उतना ज्यादा प्रॉपर नहीं है, वो एक साल पुराना फोन भी हो चुका है, तो वो आपको है ना समझ लो 70 75 वाली Gaming करवा देगा। तो अगर आप ध्यान से देखोगे ना 25 से तीस हजार की जो प्राइस ब्रैकेट है ना, उसमें सबसे पावरफुल फोन अभी के टाइम पे जब मैं वीडियो बना रहा हूं तो वो POCO X6 Pro है। अभी देखो सारे टास्क वगैरह उन फोन्स में भी होंगे, इनमें भी होंगे, लेकिन यहाँ पर अगर आप स्पेशली Gaming करना चाहते हो तो उनके लिए एक प्लस पॉइंट हो जाता है। आगे दिखाता हूँ कैसे। बाकी स्टोरेज भी यहाँ पर इन्होंने फास्टर यूज करी है, जो मुझे थोड़ा सा और पॉजिटिव लगा। इस फोन में देखो 5000 एमएच की बैटरी है, 67 वाट का चार्जर है, 40 45 मिनट के अंदर पूरा फोन 100% चार्ज हो जाता है। नॉर्मल फोन्स वगैरह के लिए ले रहे हो, थोड़ा बहुत कभी Gaming करते हो, थोड़े बहुत अगर इंस्टा रील्स वगैरह स्क्रॉल कर लिए तो आराम से एक दिन तो चल ही जाएगा, इवन डेढ़ दिन तक भी आपका फोन आराम से चला देगा। ये फोन इतना ज्यादा बैटरी एफिशिएंट निकल के आता है, मतलब पोको ने यहाँ पर काफी अच्छा काम किया है। और ना नाइट में अगर आप इस फोन को रखते हो ना 5G पर और सुबह जब उठ के देखोगे ना तो इसमें ना ज्यादा से ज्यादा 3 से 4% का ही बैटरी ड्रॉप देखने मिल रहा था। और वैसे देखो मैंने ना कम्युनिटी पोल पर है ना एक पोल डाला था और मैंने वहां पर आपको पूछा था कि 30,000 के अंदर अगर आप फोन देखना चाहते हो तो कौन सा देखोगे, तो चार ऑप्शन डाल दिए थे और उसमें से जो 57% वोट आया ना वो iQOO Neo 7 को थे, भाई बहुत ज्यादा थे। उसके बाद में जो सेकंड मैं कहूंगा वो था POCO X6 Pro जो 26% पर देखने मिला। तो मैं आपको फिर से पूछता हूं, आप लोग मुझे बताना POCO X6 Pro versus iQOO Neo 7 का डिटेल कंपैरिजन आप देखना चाहते हो तो कमेंट करके मुझे बता देना, या इस वीडियो पे 6000 लाइक का टारगेट कंप्लीट कर देना। इन दोनों में से अगर आपके 1000 प्लस कमेंट आ गए या फिर लाइक टारगेट कंप्लीट हो गया तो कंपैरिजन वीडियो जितना जल्दी आ सकता है उतना जल्दी डाल दूंगा। तो कोई भी एप्लीकेशन चला लो, अगर मैं इसमें ना साइड बाय साइड ऐसे एप्लीकेशन 10-12 भी खोल देता हूँ ना तो वो फटाक से खुलते हैं और फटाक से बंद हो जाते हैं, तो वो स्पीड भी एकदम नेक्स्ट लेवल थी। पर अगर आप बात करोगे Gaming को लेकर तो स्मूथ पर 90 FPS मिलता है और वो जो 90 FPS इतना ज्यादा अच्छा है ना, मतलब मैं कहूंगा आपको वन ऑफ द बेस्ट और चीपेस्ट Gaming फोन मिल जाता है ये POCO X6 Pro। Gaming अगर आप ढूंढना चाहते हो, गेमर लोग अगर आप हो अंडर 30,000, अगर 40,000 का भी बजट बना के रखा है तो मैं तो बोलूंगा बजट कम करो, 30,000 के अंदर 27,000 रुपीज में POCO X6 Pro उठाओ। और वो डेड वाला इशू वगैरह कुछ कमेंट मत करना, क्योंकि देखो मुझे नहीं लगता अभी वो सारी चीजें इशू होने वाली है। अगर मैं मेरी ओपिनियन अगर मेरा रखूँ तो लास्ट ईयर मतलब ब्रांड से कोई गलती हो जाती है तो हर बार वो गलती रिपीट तो करेगा नहीं, क्यों करेगा? अगर कर, मतलब धंधा तो बंद करना नहीं है ना किसी को भी, तो उसके लिए ये बेफिक्र रहना। मतलब हाँ मुझे पता है कुछ लोगों के साथ अगर इशू हो गया होगा, मैं खुद एग्री करता हूँ, मैं भी थोड़ा सा मतलब कॉन्फिडेंस गेन करने में थोड़ा टाइम लेता, बट अगर आपको एक बेस्ट फोन चाहिए Gaming परफॉर्मेंस सब कुछ को लेकर, तो ये फोन वहां पर अवेलेबल रहता है। और इतना है कि अगर आप इस पे 90 FPS की Gaming करोगे, चाहे TDM, Erangel, बहुत अच्छे FPS मिल जाते हैं। वैसे तो मैंने जो टेस्ट करके देखा था ना एक घंटे की Gaming में, ऑफ कैमरा भी इवन चेक करके देखा था, तो ये फोन आराम से ना 85 के ऊपर वाली Gaming ऐसे मस्त मक्खन तरीके से करवाता है, वो भी फ्लक्चुएशन नहीं है, मस्त एकदम कॉन्स्टेंट तरीके से। और देखो Gaming में ना आपको इसमें बूस्ट मोड वगैरह मिलता है, तो वो Gaming जब करोगे ना तो वो मोड ऑन कर लेना, ताकि आपको एकदम प्रॉपर टॉप नॉच वाली परफॉर्मेंस देखने मिल जाए, एफपीएस के फ्लक्चुएशन वगैरह वहां पे देखने ना मिले। तो भाई एक चीज है कि ये फोन है ना 90 एफपीएस की Gaming में ना बहुत ज्यादा बैटरी ड्रेन करता है। मतलब मैंने 90 एफपीएस में फोन यूज करे, वो ज्यादा से ज्यादा 20-21% एक घंटे की Gaming में मतलब ड्रॉप कर देते हैं, बट एक घंटे की Gaming में 30% की बैटरी ड्रॉप करता है। और एक घंटे की Gaming में ना ये जो टेम्परेचर भी गेन करता है ना वो ज्यादा से ज्यादा मतलब 3 से 4 डिग्री होता है। और जब इस फोन पर मैंने ना 100% इस फोन को चार्ज किया था और 0% तक इस पर कंटिन्यूस Gaming करके देखी थी ना, तो वहां पर ये पूरा फोन है ना जो बैटरी खत्म करता है तो कंटिन्यूस आपको Gaming करवाएगा 90 एफपीएस में, वो कुछ समवेयर 5.5 घंटे के आसपास निकल कर आती है। तो एट द एंड इतना है कि ये फोन डेफिनेटली Gaming में सबसे ज्यादा अच्छा फोन है। बाकी ये देखो 5G फोन आता है और अच्छे खासे 5G बैंड्स नंबर भी है। इवन जो वाईफाई 6 ही मिलता है, इवन जो 5G है ना वहां पर 5G प्लस के भी नेटवर्क देखने मिलते हैं जियो सिम पर। और आप दो सिम कार्ड भी इसमें डाल सकते हो 5G के, वैसे मैंने एक ही डाल के चेक किया था। देखो कॉलिंग के टाइम पे सब कुछ अच्छा था, कोई ऐसा ईयरपीस को लेकर भी कोई इशू नहीं था, सब कुछ ऐसे सुनाई देखने मिलता है। एक इशू ये है कि इसके अंदर है ना आपको प्रॉक्सिमिटी सेंसर नहीं मिलता, अब जिसकी वजह से आप जब भी कॉल करोगे तो ये ना कभी कभी डिस्प्ले चालू रखता है, मोस्ट ऑफ टाइम हुआ था, कभी कभार मतलब ये बंद कर लेता है। तो डायरेक्ट अगर हाथ लगाओगे या फिर कान के पास लेके जाते हो तो डिस्प्ले चालू रह जाता है, तो थोड़ा सा एक बार ध्यान दे लेना। इवन अगर आप कॉल रिकॉर्डिंग भी करना चाहते हो ना तो इनका जो डायलर आता है ना, गूगल डायलर नहीं, इनका जो डायलर आएगा ना उसमें आप जाके ऑप्शन ऑन कर लेना। और ये फोन IP54 की रेटिंग है, वैसे अभी तो कोई पानी के छींटे वीटे पड़े नहीं है, बट अगर पड़ भी जाएंगे तो थोड़ा बहुत झेल जाएगा ये फोन। और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी अच्छी जगह पे मतलब लोअर साइड में आता है थोड़ा सा, लेकिन वो भी अच्छी तरीके से अनलॉक कर देता है। स्पीड एकदम अच्छी खासी फास्टर लगी मुझे वहां पर। अभी ये फोन का डिस्प्ले भी बहुत ज्यादा अच्छा है। रीजन यहाँ पर क्या है कि इन्होंने जो डिस्प्ले पे बेजल्स रखे हैं ना चारों तरफ से, खासकर में नीचे थोड़ा सा ज्यादा है। अगर इवन अगर आप देखने जाओगे तो अगर आपको डिस्प्ले थोड़ा सा और अच्छा देखना है ना तो डिस्प्ले सेटिंग में जाके थोड़ा सा सैचुरेटेड रख लेना, वरना आपको जो नॉर्मल मोड में यूज करोगे ना, तो मैं यूज कर रहा था तो मुझे बहुत फिक्का लग रहा था, तो जब मैंने ऑन किया तो सब चीजें ऐसे मस्त बोलते हैं ना एकदम कलरफुल हो गई, थोड़ी सी ज्यादा अच्छी ब्राइटनेस, थोड़ी सी अच्छी कलर वगैरह वहां पर प्रोड्यूस कर लेता था। और देखो गोरिल्ला ग्लास 5 वगैरह आता है और निट्स वगैरह भी यहाँ पर जो 1200 के आसपास है और आउटडोर में कुछ 1800 के आसपास चली जाती है। मतलब प्रॉपर तरीके से मैं फोन की डिस्प्ले को यूज कर रहा था, इसकी जो ऑटो ब्राइटनेस है पीक वगैरह भी वो भी अच्छी तरीके से काम कर जाती है। बाकी अभी भी एक चीज लगी मुझे, जब मैं इसमें ना यूट्यूब पर 4K का HDR का कंटेंट देख रहा था ना, तो मुझे वहां पर है ना स्टटर महसूस हो रहे थे, तो लैग हो, हो के चल रहा था। और उसी के साइड में मैंने विदाउट HDR कंटेंट चलाया था तो वहां पर वो स्टटर नहीं हुआ, पर जो 4K का HDR कंटेंट है ना अगर आप चलाओगे तो वहां पर स्टटर महसूस होंगे, बट नॉन HDR पे नहीं हो रहे। तो एज ऑफ नाउ तो ये थोड़ा सा बग ही कह सकते हैं, मे बी अगर कुछ अपडेट के थ्रू वो चीजें वो सॉल्व कर सकते हैं। बाकी नेटफ्लिक्स पर भी ना HDR ten plus Dolby Vision का भी सपोर्ट दे रखा है। बाकी इसका डुअल स्टीरियो स्पीकर है वो इनफ लाउडर है, मतलब अगर आप रील्स और अगर ऐसे कंटेंट सुनने का शौक रखते हो स्पीकर पे कहीं भी कभी भी, तो वो आराम से आप इंजॉय कर सकते हो, ऐसे कोई लाउडनेस की कमी आपको नजर नहीं आएगी।
बाकी देखो एंड्रॉइड 14 के साथ में आता है और हाइपर ओएस के साथ में आता है। हाइपर ओएस का एक बेनिफिट यहाँ पर ये है, इस तरीके की नई लॉक स्क्रीन वगैरह मिल जाती है जो थोड़ा सा एप्पल वगैरह में हमको मिलती है, तो थोड़ा सा वहां पे इंस्पायर्ड लगता है ये। और उसके बाद में अगर आप डायरेक्टली अगर आप इसमें एनिमेशन वगैरह देखोगे ना तो वो और ज्यादा फ्लूइड हो चुके हैं पहले से। बाकी थोड़े से और एक्स्ट्रा फीचर्स है वो आप किसी भी हाइपर ओएस की ऐसे एक डिटेल वीडियो में जाके चेकआउट कर सकते हो। बट जितना मैंने यूज किया है एनिमेशन मुझे बहुत अच्छे लगे, रिफाइन लगे हैं, और ये नया जो लॉक स्क्रीन है ये भी थोड़ा सा मस्त लगा है। बाकी फोन की हैप्टिक्स वगैरह भी अच्छी है, अगर आप डायरेक्ट जी बोर्ड भी यूज करोगे तो वहां पर भी हैप्टिक और अच्छे निकल कर आते हैं। वैसे इसका मी का कीबोर्ड भी जो आता है वहां पर भी हैप्टिक अच्छी तरीके से फील करवा देता है। और इसमें एक नया अपना जो फोटो कटआउट का ऑप्शन आता है ना, जो आईफोन और सैमसंग पे मिलता है, आप होल्ड करके रखोगे तो वो इसके अंदर भी निकल कर आता है। हाँ, इस फोन में एक चीज अच्छी नहीं है कि इसमें ना ब्लोटवेयर एप्लीकेशन बहुत आती थी। देखो ब्लोटवेयर एप्लीकेशन देने से फायदा क्या हो जाता है ब्रांड को कि फोन की थोड़ी सी कॉस्टिंग हाथ में कंट्रोल में आ जाती है और फिर हम लोग के सामने एक नया अच्छा फोन प्राइसिंग आ जाता है, लेकिन वो ब्लोटवेयर वगैरह हमको देखने मिलते हैं। अब चाहे तो आपके पास ऑप्शन रहता ही है कि आप अनइंस्टॉल मार दो सीधा। अभी देखो मेरा यहाँ पर थिंक यही है कि अगर कोई भी ब्रांड ब्लोटवेयर देता है बट उसके साथ अगर उसकी फोन की प्राइसिंग कम कर दे रहा है तो मुझे वहां पर उतनी कोई इशू नहीं नजर आते हैं। हाँ, अगर फिर भी हम लोग कमियां निकालेंगे तो हम गधे हैं भाई, सीरियसली बताता हूँ। रीजन यहाँ पर ये है भाई, ब्लोटवेयर अनइंस्टॉल करने का ऑप्शन तो देते हैं तो कोई इशू नहीं ना, फिर करो अनइंस्टॉल, इतना तो मेहनत कर ही सकते हैं ना। अगर ये ब्लोटवेयर नहीं देते तो सीधा फोन की प्राइसिंग बढ़ जाती, तो फिर वहां पे लोग अलग गाली देते हैं। तो मेरे हिसाब से पॉजिटिव यहाँ पर यह है कि आप ब्लोटवेयर आते हैं उसको अनइंस्टॉल मारो और जिंदगी सुकून में निकालो फोन के साथ में। और ये देखो पहला फोन है जिसके अंदर हाइपर ओएस भी आता है और इसमें ना तीन साल का सिक्योरिटी पैचेस और एंड्रॉइड वगैरह जो है सब कुछ अपडेट वगैरह मिल जाएगा। बाकी देखो जो कैमरा सेटअप है ना, जो 64 एमपी मेन है, 8 एमपी अल्ट्रा वाइड है, मतलब जो अल्ट्रा वाइड दे रहा है वहां पर वही सही है। मोस्ट ऑफ द ब्रांड इसमें से वो अल्ट्रा वाइड का लेंस भी गायब कर रहे हैं। तो मेन कैमरा में ना मुझे एक चीज ऐसी लगी कि वन एक्स और टू एक्स की जो डिटेलिंग वगैरह आती है ना वो भी अच्छी है, मतलब आप अपना काम आराम से कर दोगे, डिटेलिंग वगैरह अच्छे से आ जाती है। लो लाइट में ओके ओके रहता है, वहां पर कोई ज्यादा ऐसा खुश मत हो जाना कि बहुत अच्छी फोटो है, डिसेंट सा काम करवा देगा लो लाइट में। एक सिंपल समझ लो, डे लाइट की फोटो में आपका काम अच्छे से हो रहा है, लो लाइट में थोड़ी सी चीजें आपको कम मिलेगी। और सेल्फी का कैमरा ना वो थोड़ा सा अच्छा लगा है, सीरियसली बोल रहा हूँ, डिटेलिंग वगैरह एचडीआर वगैरह अच्छे से मेंटेन कर लेता है। तो मैं इस फोन का है ना कैमरा ऐसे दी बेस्ट पार्ट तो नहीं है पर दी वर्स्ट भी नहीं है। बाकी आप फोर के थर्टी एफ में मेन कैमरा वीडियो रिकॉर्डिंग वगैरह कर सकते हो और फ्रंट में टेन एटी पी सिक्सटी एफ ही कर सकते हो। और मोस्ट ऑफ लोग फ्रंट में जो टेन एटी पी सिक्सटी पे कंप्लेंट कर सकते हैं, जो कि ज्यादा यूज करेगा उसके लिए, नहीं यूज करेगा तो कोई फायदा ही नहीं है, बातचीत ही खत्म हो जाती है। तो मैं इतना कहूंगा कि वीडियो कैमरा के लिए हिसाब से उतना नहीं है, मतलब थोड़ा बहुत अपना टाइम पास स्टोरी वोरी बना ली, वो सब काम हो जाता है। अभी अगर एंड में फाइनल कंक्लूजन दूं ना इस POCO X6 Pro को लेकर, तो भाई मेरा कंक्लूजन सिंपल ये है कि अगर आप तीस हजार के अंदर एक बेस्ट Gaming फोन ढूंढ रहे हो प्राइमरी, उसके बाद में फिर आप अपना जो भी डिस्प्ले कैमराज वो सब ढूंढ रहे हो, तब आपको ये फोन एकदम परफेक्ट लगने वाला है। और मेरे हिसाब से पोको ने एक बहुत अच्छा डिवाइस पे काम किया है और रिकमेंडेड काम किया है। पहले जो इन्होंने बीच में बनाया था ना POCO X5 Pro, आया तो ठीक था बट महंगा था, मेरे हिसाब से तो महंगा था, तो इसलिए मैंने स्टार्ट में इसको रेकमेंड ही नहीं किया। तो गुड थम्स अप पोको, मस्त काम करने के लिए। ऐसे ही Gaming फोन और बाकी सारे इंटरेस्टिंग फोन के ऑप्शन देते रहो। इवन इस फोन के लॉन्च होने के बाद में ना, जो रेडमी का नोट 13 प्रो है, 13 प्रो प्लस है, इवन इनका खुद का पोको F5 है, मेरे हिसाब से उसकी सेल ज्यादा होगी नहीं। और जो प्रोज एंड कॉन्स थे वो सारे मैंने आपके साथ शेयर कर दिए, जो जो मुझे इशू लगे। बाकी नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, अभी के लिए बाय।